आज हमें आपर क्लास एट का चैप्टर नंबर फूर्थ की एक्सरसाइजिस करने जा रहे हैं है चैप्टर आपने अच्छी से पढ़ लिए हो चैप्टर का नाम है मैटल्स और नौन मैटल्स आपने क्लास बें और आगे जाब के आपको टैंज लास में पढ़ना हो तो यहां पर ज्यादा फूस्त नहीं है नौन मैटल्स का था उनकी प्रॉपर्डिज फिजिकल क्या है यह मल्टिपल चैप्टर फिजिकल से विच आप फूलेंग कैन नौन वे बीटन इन्टू तो मैं आपको बता दूँ ज्यादा तर जो मैटल्स हैं मोस्ट आपको मैटल्स कैन बीचेज़ इन्टू सीड्स और दिस प्रॉपर्डिव मैटल्स कॉल मैलेविलेटी ठीक जाधा तर जो मैटल्स हैं उनकी हम पीट पीट करके उसकी सीड बना सकते हैं चप्टी सीड बना सकते हैं जैसे आपने आइरन की सेट्स लेकिंग चद्रवगड़ा पर पड़ी रहते हैं घरों के आगे तो सेट्स होती है ठीक है तो जिंक है फॉस्फोरस से सफर ऑक्सिजन नों अर्ठीक है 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 सबस्को समझना होगा यह प्रॉपोर्टी होती है मेटल के तील ना केटिलीटी वो फ्रोपर्टी होती है जिसके अंदर जो मैटल है उसको खीच करके उसका तार बनाए जा सके डप्लिटी इस अ प्रॉपर्टी ऑफ मैटल बाई वीच अ मैटल कैंडी ड्राउन इंटो थिन वायर्स तो इसमें जो है कह रहा है आल मैटल से इसके सभी मैटल होती है बिल्कुल नहीं होती है वहीं मरकरी है कहां से डक्टाइल है लेकिट फॉर्म होती है लेकिन बहुत जादा रीयक्टिव होती है क्या होती है रीयक्टिव हाशानी से आग पकड़ लेती है मैटल सासर कंडेक्टर और हीट एंड इलेक्रिक्रिकिटिटी मैटल जो होती है ईलेक्रिक्री City Iron is reactive than copper Iron is more reactive Iron जो होता है वो copper की तुलनामेंट बहुत जादा reactive होता है और किसी वे एक्टियो solution में जब इनको आपस में मिलाए जाता है तो iron जो है copper को displace कर देता है यह जो reaction से उसमें हम पढ़े हुए Metals react with acids to produce metals acid के साथ reaction करती है तो यह hydrogen gas क्या hydrogen gas को release करती है फिर आते हैं true false पर किस पर true false पर generally non metals react with acid बिल्कुल एकदम यह गलग statement है क्योंकि जो non metal होती है वो acid के साथ reaction करती ही नहीं है तो यह क्या होगा false होगा sodium is a very reactive metal एक दब true है क्योंकि sodium जो है बहुत जादा reactive metal होती है room temperature पर इसमें आग लग जाती है तो यह क्या है true है next question है copper displaces zinc from zinc sulfate solution zinc sulfate solution मितलब Zm SO4 तो यह क्या रहा है इस solution के साथ अगर copper को मिलाये जाएं तो copper zinc को displaced कर देती है मतलब यह जो reaction है displacement reaction होती है हम बताएंगे आपको अगे तो यह गलत है क्योंकि zinc जो है copper से ज्यादा reactive zinc is more reactive than copper then copper is unable to displace zinc but zinc can तो यह false है क्योंकि zinc displace कर सकता है लेकिन copper zinc को नहीं कर सकता coal can be drawn into wax यह तो आप अपने आपी समझ के हो गए यह कह रहा है coal को तावी बता जा सकता है बही कैसे बता जाता कि coal तो क्या है बहुत जाता कमजूर होता है छट पंगूर होता है brittle होता है कैसा होता है brittle होता है तो इसका तार कैसे बनेगा तूट जाएगा तो एक है फालता दूसी बाद non-metal है फिर जोगा किस्टन आपका distinguish between metals and non-metals on the basis of these properties यहाँ पर कुस्ट प्रॉपर्टी दे रखी है उनके base पे आपको उनके base पे आपको metal, non-metal को distinguish करना है तो हमें देखते है appearance सबसे पहले appearance मतलब देहने में कोई चीज़ कैसी है तो appearance metal जो होती है वो lustrous होती है lustrous मतलब signing lustrous मतलब signing या sign ही कह सकते है तो most of the metals are lustrous and most of the non-metals are dull यहाँ पर अब जैसे बात आई के non-metal अभी कोई कहा है कि sir iodine तो lustrous होती iodine में तो बहुत चमक होती जबकि non-metal होती है अब यह exceptions भी तो कुछ होते है तो exception है क्या है अपवार है कि iodine less less होती है लेकिन generally non-metals होती है dull होती है hardness तो metal जो होती है जनरली hard होती है अब बात आती mercury की के अदर mercury तो liquid form में रहता है तो भी exceptions है अब बात होते है कुछ तो metal जो generally hard होती है और यह non-metal soft होती है malleability मेलेबिलिटी आपको बताई थे malleability वह property होती है जिसके अंदर किसे भी metal को peat करके उसकी sheet बनाई जा सकती है फाड़ वगएरा भी लौर बनाते है वह peat peat के बनाते है तो malleability है वह property क्या है वह malleability है तो जो metals होती है malleable होती है और जो non-metals होती है non-malleable होती है उनकी sheet नहीं बनाई जा सकती है ductility मेने आपको होता है ductility metals की वह property होती है जिसके अंदर खीच करके metal का तार बनाई जा सकता है जैसे आपने देखा हुआ electricity के जो wires है जैसे iron के यह copper के जो बनाए जाते है तो अकर देखा है तो property क्या है metal की ductility ductility property है क्योंकि metal ductile होती है ठीक है और जन्दली जो non-metals होती है non-ductile होती है उनके wire के बाए तंब लिखता सकते है heat conduction heat conduction देखा जाए तो جो metals होती है heat की बहुत अच्छी conductor होती है जबकि जो non metal है वो poor conductor होती है लेकिन जो एक non metal है ग्रेफाइट वो good conductor होता है इत का तो वो अलग बात है हम आपको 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 होता है करना है यह आपको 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 बताएंगे इनकी physical properties के आपको आपको नेक्स वीडियो बताएंगे प necessarily do क्रिको ओर म retrouveनोर के आपको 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 आपके लेके जए जोडियो चाहांब में हो आपको आपको । है झाल झाल